SDM पालंपुर धर्मेश रमूत्रा ने बताया कि Red Zone क्षित्रों से आने वाले लोगों को Institutional Quaintain Center प्रावर में ही आना होगा उन्होंने कहा कि जो लोग Red Zone क्षित्रों से आये हैं और अपने घरों में चले गए हैं उन्हें Institutional Quaintain के लिए प्रावर में रहना होगा नमस्कार आध कल बहुत सारे हमारे जो बहरी राज्यों में लोग हैं वो हिमाचल वापस आ रहे हैं घर वापिस आ रहे हैं कि हमारे यहां एक मुजित्रों बीकोho बहारी व्यक्ति भोह से आता है तो उसके टेस्ट इत्यादी के लिए कि हमने institutional quarantine center में वेवस्ता की है जो भी कोई रेड जो उनसे वेक्ति आता है तो कृपया वो सबसे पहले जो हमारा यहां पर और में रादाश्रामी सत्संग ब्यास जो भवन है वहां पे हम उन्हें institutional quarantine कर रहे हैं वहीं पी हमने वेवस्ता की है तो मेरा लोगों से आगर्य रहेगा कि जो कोई बेक्ति बाहर से आता है क्रिपया सरब प्रत्म वहां जाएं तो दो-तीम दिन के बाद हमारा वैसे तो 5 दिन का period है तो 5 दिन के बाद बहाँ पे टेस्ट की विवस्ता है और उसके बाद जो भी टेस्ट का result रहता है उसके बाद शहरी व्यक्ति हैं, पंचायत प्रतिन भी हैं, प्रधान, प्रधान, वार्ड मेंबर्स या और भी कोई जो स्थानिय निवासे हैं, अगर उनके नॉलेज में कोई व्यक्ति ऐसा आता है, जो बाहर से आता है, तो कृपया उन्हें संदेशा दें कि वो अपने टेस्ट के लिए इंस्टिशूशनल कॉरंटीन सेंटर में जाएं, इसके अलावा अगर कुछ व्यक्ति पेड गेस्ट आउस में रहना चाहते हैं, तो पालंपूर में टूरिजम डेपार्टमेंट का टी बड और एक प्राइवेट उसका माउंट व्यू करके होटल है, वहां पे भी रहने की विवस्था की गई है, जिनकी दरें सरकार द्वारा निर्धारित की गई है, तो मेरा इस संदेश के माध्यम से सभी लोगों से आग रह रहेगा कि कृपया अगर साथधानी बरतेंगे, तो इस कोरोना के संकट से असानी से निकल जाएंगे, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, विज मेल में गई है अगर साथना।